किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि परमात्मा ने सबको दो आँखें दी हैं, पर वो खुद बंद आँखों से नज़र आता है। आज एक कहानी सुनाते हैं एक राजा की। एक रात में एक राजा रहते थे, बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति के थे, पूजा पाठ, धर्म इत्यादि खूब अच्छे से करते थे। भगवान उनकी भक्ति से, पूजा से प्रसन्न होकर एक दिन दर्शन देते हैं। भगवान के दर्शन पाके वो राजा बहुत खुश होते हैं। भगवान ने कहा कि मांग लो एक वरदान, जो भी तुम चाहते हो, जो तुम्हारी इच्छा हो। राजा ने कहा कि मेरी जो राज्य की प्रजा है बहुत अच्छी है, बहुत धार्मिक है। मैं चाहता हूँ कि उस प्रजा को, पूरी प्रजा को आप दर्शन दें, जिस तरह आपने मुझे दिया। भगवान ने कहा ये तो नहीं हो सकता कि मैं सारी प्रजा को दर्शन दूँ, कुछ और कहो। तो राजा ने बहुत मेहनत करी, बहुत प्रार्थना करी कि नहीं, आप मेरे राज्य की प्रजा बहुत अच्छी है, आप उन्हें दर्शन दीजिए। भगवान ने उनकी बात मान ली, राजा की बात, और भगवान ने कहा कि मैं कल दर्शन दूंगा उनको। जो आपके राज्य में वो पहाड़ी दिख रही है, उस पहाड़ी के ऊपर मैं कल मिलूँगा, तुम पूरी प्रजा को लेकर वहाँ पहुँच जाना, मैं ज़रूर मिलूँगा वहाँ और सबको दर्शन दूँगा। राजा ने कहा ठीक है। राजा ने पूरे राज्य में ढिंढोरा पिटवा दिया, घर घर कहलवा दिया, कल सभी को भगवान के दर्शन करने चलना है, पूरी प्रजा को चलना है। सब आए, सुबह हुई, सब आए, <clears throat> राजा रानी सब चल दिए साथ में, पूरी प्रजा चल रही थी। रास्ते में चलते चलते एक तांबे के सिक्कों का ढेर मिला। जब तांबे का सिक्कों का ढेर मिला तो आधी प्रजा उन सिक्कों को बटोरने लगी, उठाने लगी, रखने लगी। राजा ने कहा कि अरे चलो, भगवान के दर्शन करना है, ये सब मोह माया है। पर प्रजा नहीं मानी, वो सिक्के उठाती रही। राजा आगे बढ़ गया, फिर भी उसने देखा कि उसके पीछे पचास परसेंट पर जनता थी। उसने कहा चलो मेरे राज्य में इतने लोग धार्मिक हैं, इनको भगवान के दर्शन मिल जाएंगे, जो चले गए सो चले गए। आगे बढ़े तो चांदी के सिक्कों का एक ढेर मिल गया। अब पब्लिक जो थी वो चांदी के सिक्के बटोरने लगे। उन चांदी को सिक्कों को उठाने में चालीस परसेंट पब्लिक चली गई। राजा ने कहा चलो, जो चले गए सो चले गए, जो मेरे साथ हैं मैं उन्हीं को लेके जाऊंगा भगवान के दर्शन करने। राजा चला गया।
फिर आगे चलते सोने के सिक्कों का ढेर मिल गया। जो दस परसेंट लोग थे उसके साथ राजा के, वो भी चले गए। सोने के सिक्के बटोरने लगे, उठाने लगे, रखने लगे, सब इकट्ठा करने लगे। राजा ने उनसे भी कहा कि ये सब मोह माया है, चलो भगवान के दर्शन को। उन लोगों ने कहा, भगवान के दर्शन तो ठीक है, पर ये भी ज़रूरी है, सोने के सिक्के हैं, कैसे छोड़ सकते हैं, ये भी कभी नहीं मिलेंगे हमें। राजा ने कहा, भगवान दोबारा नहीं मिलेंगे। लोगों ने कहा कि नहीं, हमें ये सिक्के भी दोबारा नहीं मिलेंगे, इसलिए हम नहीं जाएंगे। राजा अपनी रानी के साथ उदास मन से आगे बढ़ गया। राजा ने रानी से कहा, देखो लोग कैसे धन दौलत के पीछे भाग रहे हैं। रानी ने हाँ कहा। उसके बाद जब आगे बढ़े तो एक हीरो से बढ़िया जगमगाता हुआ, चमचमाता हुआ ढेर लगा था। रानी से न रहा गया, रानी हीरे उठाने लगी, इकट्ठे करने लगी, बटोरने लगी, रखने लगी। अब राजा अकेला ही बढ़ता गया और वैराग विरक्त मन से भगवान के पास गया। देखा जाकर वहाँ भगवान सच में बैठे थे और राजा का इंतज़ार कर रहे थे। भगवान ने राजा को दर्शन दिए और भगवान ने राजा से कहा, कहाँ है तुम्हारी राज्य की प्रजा? तुमने कल हमसे कहा था तो हम यहाँ बैठे हैं, सबका इंतज़ार कर रहे हैं। राजा ने माफ़ी मांगी, भगवान से कहा कि वो सब इस सांसारिक मोह माया में फंसे हैं, कोई नहीं आया। भगवान ने कहा, तुम्हारी गलती नहीं है, ये संसार ही ऐसा है, जो भौतिक सुखों में पहुंच गया वो मुझे नहीं पा सकता। बस यही कहानी है। कर जाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा।